नमस्कार, welcome back to my YouTube channel Bikram Ayurveda YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी खास जड़ी बूटी लेकर आ गया हूं, उसके फ़ायदे बताऊंगा। ये जड़ी बूटी प्रायः बहुत ही कम मिलती है, लेकिन जहां यह होती है मानो कुदरत का वरदान है। जी हाँ दोस्तों, इस औषधि की पत्तियां देखिए, इसमें गंध आती है, इसलिए इसे गंध प्रसारणी कहते हैं। गंध प्रसारणी वात रोगों की एक रामबाण औषधि है। कहीं पर भी आपको स्वेलिंग है, कहीं पर भी आपको दर्द है, या फिर कहीं पर भी आपको इन्फेक्शन है, इन सभी समस्याओं में गंध प्रसारणी जड़ी बूटी रामबाण की तरह काम करती है। जितने भी बात को ख़त्म करने वाले आयुर्वेदिक तेल मिलते हैं ना, उनमें यह गंध प्रसारणी अधिक मात्रा में डाली जाती है और फ़ायदेमंद होती है। लेकिन गंध प्रसारणी के अभाव में तरह तरह की औषधियों को गंध प्रसारणी के नाम से बेचा जाता है, जो कि ठीक नहीं है। आज मैं आपको गंध प्रसारणी की पहचान और फ़ायदे बताने वाला हूँ। तो इस प्रकार से देखिए, इसके कुछ इस प्रकार से पत्ते होते हैं और इसमें तीव्र गंध आती है और यह फैलती है। फैलने यानी कि प्रसारण करती है। तीव्र गंध के कारण गंध प्रसारणी इसका नाम पड़ा। आइए जानते हैं इसके कुछ फ़ायदे। अगर आपको शरीर में कहीं में भी स्वेलिंग है, शरीर में बॉडी में किसी भी पार्ट में अगर आपको सूजन है, तो या तो आप इस औषधि के पत्तों को तोड़ करके आप ऐसे ही चबा करके सेवन कर दें। हालांकि इसमें हल्की गंध आती है, लेकिन आप इसे सेवन कर सकते हैं। अगर ऐसे सेवन नहीं कर सकते तो इन पत्तियों को तोड़ करके आप चूरन फॉर्म में सेवन कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर इस औषधि प्रयोग का, जैसे इन पत्तियों का या तो आप साग बना करके सेवन करें, इसका तकरीबन 25 से 60 आप इसकी पत्तियां ले सकते हैं और इसका साग बनाइए, इसका साग सेवन करें, अथवा इसका जूस, इसके पत्तियों, ताज़ी पत्तियों को लेकर के जूस इसका फ्रेश निकाल करके 5 से 10 एम एल तक पी सकते हैं, अथवा इसके पत्ती अथवा इसके पूरे पंचांग का चूर्ण प्रयोग कर सकते हैं। या फिर आपको अगर इसका बाह्य प्रयोग करना है, तेल बनाना है, तो गंध प्रसारणी, लहसुन और आपको इसमें हल्दी, तीनों को समान मात्रा में लेकर के सरसों के तेल में पका करके तेल बना सकते हैं। बड़ा ही इफ़ेक्टिव है। अब देखिए दोस्तों, अगर आपको घुटनों में दर्द, जोड़ों में दर्द, कमर दर्द, संधि शूल, हड्डियों में दर्द, यानी कि शरीर के किसी के हिस्से में अगर आपको दर्द दर्द है ना, सूजन है, तो आप इस औषधि को आंतरिक प्रयोग कर सकते हैं। आंतरिक यानी कि इसे सेवन कर सकते हैं। आप सेवन किसी भी रूप में कर सकते हैं, चूर्ण के रूप में, क्वाथ के रूप में, रस के रूप में, या फिर इसके पत्तियों को आप साग बना कर के सेवन कर सकते हैं। अथवा अगर आपको इसको तेल का प्रयोग करना है ना, तो लहसुन, हल्दी और इस पंचांग का प्रयोग करके तेल बनाइए और उस तेल को बाहर रूप में प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा करने से बाहर की सभी प्रकार की स्वेलिंग खत्म होगी, अंदर की सभी प्रकार की स्वेलिंग खत्म होगी, यूटेरस का इन्फेक्शन, फेफड़ों का इन्फेक्शन, यानी किसी प्रकार का अगर शरीर में कोई इन्फेक्शन, उसको ये दूर करेगा। तो बात को ख़त्म करने के लिए आर्थराइटिस को ख़त्म करने के लिए, लकवा को ख़त्म करने के लिए और आपके संधि शूल और कमर दर्द, हड्डियों के दर्द और कैल्शियम को बढ़ाने के लिए इस रामबाण जड़ी बूटी गंध प्रसारणी का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आप इसको एक्सट्रैक्ट के रूप में, इसको आप पका करके एक्सट्रैक्ट बना करके इसकी गोलियां, इसकी बटियां बना सकते हैं, उसका भी प्रयोग किया जा सकता है। तो इसकी तरह तरह के प्रकार से यूज कर सकते हैं, जैसा आपको उचित लगे वैसा आप यूज करके अपनी बीमारी को ख़त्म कर सकते हैं। धन्यवाद।